युगो युगो तक चलता रहेगा आपका यह कारवा होगी हर सावन पूले के आराधना ब्रमलीन श्री राजागनी हुद्री जी की प्रेणना वर्संस्ता राजा सेवा न्यास द्वारा सावन के इस पवित्र माह में आयोचित होने वाली प्रदीश की भव्य एवं नीशुल पूल बं कावर यात्रा का ये सफलतम अठारवा वर्ष है पूल बं कावर यात्रा सिर्पोर शिफ मंदर पेट्रोल पंसे महंकाल मंदर उज्जैन यात्रा दिनाग 11 अगस्त शानिवार प्रातह आठ बजे यात्रा सिल्योजक विशाल अगनिहोत्री गोलु भईया आयोजक प्रशान्थ अगनिहोत्री रानु भईया निवेदक संस्था राजा सिवन्या नमश्कार आप देख रहे हैं न्यूस 29 इंडिया मैं हूँ पूझा शेंडे आई ये नजर डालते हैं खास ख़बर उपर जालोन में हुए चर्चित दोहरे हत्यकान के दो आरूपी गिरफ्तार यूपी के रामपूर में इंडर कॉलज में गंदगी का अमबार जालोन में हुए चर्चित दोहरे हत्यकान की मामले का पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया है कि चार आरोपियों को किर्फतार किया है जिसमें मुख्य आरोपि समेत उसके तीन पुत्र भी शामिल है इन आरोपियों ने पुरानी रंजश के तहद घटना को अंजाम दिया था जिसमें जालोन के आटा थाना शेतर के ग्राम संधी में तीन दिन पूर्व अग्यात हमलावरों ने पांच लोगों की गूली मार कर हत्या कर दी थी जिसमें एक महिला समेत दो लोगों की मौत हो गई थी जबकि घटना में तीन लोग गंभी रूप से घाल हुए थे उक्त मामले में पुलिस अधिक्षक अमरेंदर प्रसाद सिहें ने बताया कि मुख्यारों पे अल्लाखाव उसके तीन पुत्रों ने घटना को अंचाम दिया था जिसके पास से घटना में प्रयूक्त तमंचे वकार्तूस के खाली खोके भी बरामत किया है के दो घटना गटी थी तो 29 फट इस की रात्ति में एक मपसूद नाम का बिफ़्टी है उसके उपर अटैक पो था जिसमें पास व्यों को नाम दिद किया व्या था और उसके बाद 2 दिन बाद एक और घटना गटी 31 की रात्त्त सी गे 8 की belly में 15 जिसमें कि दो लोगों की घटनास्तर के ही फाइजिंग से मौत हो गई थी और उसमें तीन दोग घंबी रूप से घाल हो गए थे तो यह घटना घटी थी और इसमें जो दूसरी वाली घटना थी उसमें एक अग्यात मुकर्मा मित्गा जैदेवी हैं उनके पती के दरब से पनिकित कर दूसरी घटना घटने के बाद लेकिन दूसरी घटना घटने के बाद हम लोगों ने उसमें इन्वेस्टिकेशन किया तो अल्दा रखा उसके चार तो तीन लर्के हैं यूपी के रामपूर में सच भारत अभ्यान की धजिया उड़ाता हुआ मामला सामने आया है जहां बिलासपूर के ग्राम मानपूर ओजहा गाउं में सित इंटर कॉलेज में गंदगी का अंबार लगा हुआ है खुद प्रिधानाचारी की कार्यले में बैठने की कुरसी पर महीनों से धूल साफ नहीं की गई है यही नहीं मेच पर रखे शीशी पर आपको धूल जमी हुई देखने को भी लिए है यहाल उस कॉलेज का है जो खुद बच्चों को सिक्षा दीता है लेकिन वहाँ खुद ही गंदगी की जद में है यही नहीं चात्र चात्राए भी सुरक्षित नहीं है कॉलेज की इमारत च्छतिक्रस है कभी भी कोई बड़ा हाथसा हो सकता है कॉलेजों को हरवर्ष मेंटेनेंस के नाम पर पैसा मिलता है पर वो सिर्फ कागजों में ही खब जाता है जमीनी तोर पर कुछ नहीं होता इस गंदगी पर जब कॉलेज की प्रधानाचारे से बात की गई तो उन्होंने अपनी कमी का सारा ठिकरा सफाई करवचारी पर फोड़ दिया और बताया कि इस वक्त बरसात हो रही है इसलिए गंदगी हो रही है वहीं उन्होंने बच्चों की पढ़ाएं नहीं होने पर टीचरों की कमी बताएं तो आज तो आप सुबह से बेढ़ें पूरा काम किया है अब कितने बच्चे हैं आपके हैं अब अब पर पैसा आता है कहा कहा लगाया एसकुल आपने आपके यहां मेंटेजन्स की नाम पर आता है अच्छा कमीटी बगरा यह पनी ते सुना टीचर के बड़ी कमी है अब आप अब है तो बच्चों के क्लासे कैसे अटेंट कराते हैं करके टेंट वी अभाव अच्छ यहां पात जो सफा कर्मचारी टर्मां आत है वो अपनी समय से ड्यूटी नहीं करती रहे और ठीक समय से वो आते भी नहीं है आते लिए इसके बजसे यह अब पर लूदरी इलियो इसके बज़़ी कि शिक्षा विभाद की तरफ से सुभाई करनी इस कॉलेज में तैनात है यह सहली कमसाम साड़ा जाके आसपास होगे इनकी सहली काम कितना करता है इसलिए पर्धान जी की तरफ से पीटेए की गटन हो जाए लेकिन दुर्भाग हमारा है कि हमारा विवाग भी नहीं समझता कि इस जिसो बच्चों को पढ़ाय तो कैसे पढ़ाये? कोई 30-40 लुपिया कोई बड़ी बशिंता है के पर्दा दरि लिंगे? Քरन की परृद हम नहीं करें, का स далwang सकते हैं, सम Hazardट और हम समझाते हैं, और हम समझाते हैं तारनगर के वाट 14 में दलित मांगिलाल की मकान पर नगरपालिका ने कारिवाही करते हुए जेसीबी की मदद से मकान को द्भस कर दिया इस कारिवाही से नाराज मांगिलाल की पत्नी ने आरोप लगाया कि नगरपालिका की कर्मचारी आए और उनके मकान पर कारिवाही की और साथ ही दो कच्छी कमरों को भी तोड़ दिया जब मैना देवी ने हाथ जोड़कर कर्मचारी उसे कमरे बे रखे सामान निकालने को कहा तो कर्मचारी के साथ आई महिरा कर्मचारी ने बुजर्ग मैना देवी से मारपी शुरू कर दी मैना देवी अपनी जान चुड़ा कर वहां से निकली मैं नदीवी का कहना है कि इस घर के अलावा रहने के लिए हमारे पास और कोई जगह भी नहीं है बुजर्ग के पुत्र मोहन मीडा ने भी माले पालिका ई-ओ दलिप पुनिया पर आरूप लगाती हुए कहा कि पुनिया ने भी थाओकर हमारे घर को तहस नहस किया है मौडर्ण विध्याले के संचौलक पोकरमल पुनिया ने पालिका की करोड़ों रुपेओं की भूमी पर अवैद कबजा कर रखा और बार बार शिकायब भी हो चुकी है लेकिन इसका कबजा उखाणने की पालिका की करमचारी की हिम्मत नहीं हुई मेरे घर पर कल नगरपाली का करमचारी आये दलबल के साथ और बिना मोके दिये हैं हमारे घर पर तोड़ फोड़ कर दी और जो अतिकरम कर रखा था तायन अगर में पांक सुद्विका भूमी पर उन पर कोई कारवे नहीं थी जो पॉलिटिक्स वाले हैं उनकी को अतिकरम पॉलिटी पॉलिटाई था नहीं पर चाहिए रहे हैं कि अबी की खास खबरों बस इतना ही और खबरों खळी बने रहे रहे हैं यूजुस ट्वेंटी मैं इंडिया के साथ एक देश सारे प्रदेश युगो युगो तक चलता रहेगा आपका यह कारवा होगी हर सावन पूले के आराधना यात्रस योजग विशाल अगनिहोत्री गोलु भाया आयोजग प्रशान अगनिहोत्री रानु भाया निवेदक संस्था राजा सिवन्यांस